रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जैमातादी दोस्तों जोतिश शास्त्र के अनुसार भगवान शनी देव को न्याय का देवता माना जाता है और ये हमेशा अपने चाल परिवर्तन करते रहती हैं कभी-कभी इनके चाल परिवर्तन करने से हमारे जीवन में खुशियां आती हैं तो कभी दुख की गड़ी आती है दोस्तों आपको बता दें कि अगर किसी व्यक्ति के ग्रह नक्षत्र सही हो तो व्यक्ति अपने जीवन में रतर के सुख को प्राप्त करता है और उसे जीवन में किसी चीज की कमी नहीं रहती लेकिन अगर किसी व्यक्ति के गरनक्षत्र सही ना हो तो उस व्यक्ति का जीवन परिशानियों से भरा रहता है दोस्तों समय समय परगहों का परिवर्थन हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा असर डालता है ऐसे में आपको हम बता दें कि अब ऐसा संयोग बन रहा है जो की 10 साल तक रहने वाला है और जिससे शनी देव कुछ राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है और आपको हम बता दें कि इस परिवर्थन से आने वाले समय में कुछ राशियों वाले लोगों की सभी परिशानिया अब दूर होने वाली है और इनके किस्मत के ताली खुलने वाली है जब दोस्तों शनी देव किसी पर महरबान होती हैं तो उसकी किस्मत चमका देती हैं और शनी की क्रिपा से इस राशी वाले लोगों का अच्छा समय अब शुरू होने वाला है तो चलिए जानते हैं कि यह राशियां कौन सी हैं दोस्तों आपको बता दें कि आज की राच से शनी देव अपने भक्तों के दुख दर्द को दूर करने वाले हैं शनी देव की क्रिपा बारा में से छे राशियों पर अधिक होगी जिनके दुख दर्द तो शनी देव दूर करेंगे ही साथ ही इनके किस्मत भी खोल सकते हैं आपको बता देए कि देवों के देव महादेव और शनिदेव की कृपा इस दोरान कुल छे राशों पर होने वाली है जिसका लाब इन्हें मिलने वाला है इन राशी वालों के परिवार में नई महमान का आगमन हो सकता है भगवान शनिदेव की कृपा से आने वाले समय में आप लोगों को नौकरी मिल सकती है जीवन के हर शेत्र में आप सफलता हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे शनिदेव और भोले बाबा की कृपा से इन लोगों को व्यापार में बढ़ा धन लाब हो सकता है इनके घर परिवार में कोई धार्मी कारेक्रम का आयुजन भी होने की संभावना नज़रा रही है परिवार में किसी नई महमान का आगमन हो सकता है आने वाले समय में इन लोगों को धन कमाने के नई साधन भी मिल जाएंगे जीवन के हर शेत्र में सफलता हासिल करते हुई आप लोग तेजी से आगे बढ़ेंगे इन लोगों का रुका हुआ कार्य अब पूरा होने वाला है जीवन साथी के साथ संबंदों में मधूरता आएगी समाजिक और राजनितिक शेत्र में आपका आकर्शन बढ़ सकता है आने वाले समय में आप लोगों को अपने हर कारे में सफलता मिलेगी आपको शिक्षा के शेत्र में कोई बड़ी सफलता मिल सकती है आपका खोया हुआ सच्चा प्यार भी आपको मिलेगा आपका रुका हुआ पैसा वापस मिलने जा रहा है जिससे आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी भगवान बुलेनात की क्रिपा से आपके जीवन के हर मोन पर आपको सफलता मिलेगी शनी देव और भगवान बुलेनात की क्रिपा द्रिश्टी आपके उपर लगतार बनी रहेगी माता पैता का सपोर्ट सबसे ज्यादा आपको मिलेगा व्यापार करने वाले लोगों को व्यापार में बड़ा धन लाब हो सकता है जिनकी शादी नहीं हो रही है उनके लिए कोई नया रिश्टा आ सकता है आप अपनी वानी से लोगों को अपनी योर आकरशित कर सकती है अचानक आपको विदेश यात्रा भी करनी पड़ सकती है आपको अपनी कारिस्थल में सहयोगियों का पूरा साथ मिलेगा दोस्तों चलिए बताते हैं आपको कि ये राशियां आखिर कौन सी है तुला राशी, कन्या राशी, मेश राशी, कुम्ब राशी, मकर राशी और सिंग राशी आपसे अंदरोद है कि यहाप कमेंट सेक्षिन में सच्चे दिल से जैश रनिदेव अवश्य लिके और इस वीडियो को जितना हुसके शेयर कर दे साथी इस वीडियो को लाइक करना ना भूले